Twenty four carat gold face pack आप घर पे बना सकते हो, वो भी फ्री में। सोने की सारी अच्छाई तुम्हारे चेहरे पे चमकेंगी, सोने का रंग भी फीका लगने लगे तुम्हारे चेहरे की खूबसूरती के सामने। मैंने पर्सनली इससे लगाया, आप लाइव रियल देख सकते हो मेरा चेहरा कैसे ग्लो कर रहा है। तो अगर अचानक से आपको किसी शादी पार्टी में जाना हो तो आप इसे लगा दीजिए, आपकी स्किन नेचुरली ग्लो शाइन करेगी, हेल्दी हो जाएगी। प्लस आपके चेहरे पर अगर काले दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन या किसी भी तरह से स्किन काली पड़ गई है, सन टैन है, तो वो भी इससे रिमूव हो जाएगी। इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन करिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलती रहेगी। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं अनुराधा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको लेना है दो चम्मच बेसन। जी हाँ, जो आपके चेहरे पे गोल्डन निखार लेकर आएगा। बेसन ये नेचुरली स्पोलेट भी है, तो आपको दो चम्मच बेसन लेना है, उसमें डाल देना है आधी चम्मच हल्दी। हल्दी भी स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत अच्छी होती है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है, जैसे पिंपल्स एक्ने को रिमूव करेगी। साथ ही आपको डाल देना है टमाटर का जूस। टमाटर में नेचुरली ब्लीचिंग प्रॉपर्टी होती है, विटामिन सी भर भर के होता है, चेहरे से काले दाग धब्बे को दूर करेगा, पिगमेंटेशन को हटाएगा एंड रंग को गोरा करेगा। दो चम्मच दही डाल देना है जो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, ग्लो लेकर आएगा। बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और आपका गोल्डन पैक बन के हो जाएगा रेडी। तो देखिए मैंने बना लिया है, चलिए मैं आप लोगों को अपने चेहरे पे अप्लाई करके दिखा दी। तो आपको क्या करना है, पहले अपने फेस को करना है क्लीन, क्लीन करना है, उसके बाद इसे अपने चेहरे पे लगाना है। अपर डायरेक्शन में लगाना है, इससे स्किन टाइट होती है, चेहरे पे कसाव आता है। लगा लेना, इसे आपको लगाना है हफ्ते में दो दिन। जी हाँ दोस्तों, और अचानक से आपको कहीं शादी पार्टी में जाना हो और आपके पास पार्लर जाने के लिए बिल्कुल समय नहीं है तो आप इसे लगा लीजिए। आपके चेहरे पे ऐसे ग्लो निखार आएगा ना कि आपको ऐसा लगेगा कि आप पार्लर से ही कोई महंगा सा फेशियल करवा के आए। आपकी ये नेचुरली ग्लो शाइन करेगी, हेल्दी हो जाएगी। तो आप इसको बनाकर ज़रूर लगाना है। लगाने के बाद आपको क्या करना है, दस से पंद्रह मिनट तक छोड़ देना, उसके बाद वॉश नहीं करना है। मैं आपको तरीका बता रही हूँ इसे हटाने का, जिससे आपको और अच्छा बेटर रिजल्ट मिले। तो आपको क्या करना है, जो आपने टमाटर का पल्प डाला था ना जूस, वही टमाटर लेना है, उससे आपको करना है मसाज। ये मसाज आपको करना है चार से पाँच मिनट के लिए। इससे पैक और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाए। आप देख सकते हो लाइव रिजल्ट में हटा के भी दिखा रही हूँ मेरा चेहरा कैसे ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो आप भी इसे बनाकर अपने फेस पे ज़रूर लगाना। तो अभी मैंने अपने चेहरे को कर लिया है वॉश और आप लाइव रिजल्ट देख सकते हो मैंने अपने चेहरे पे कुछ भी नहीं लगाया है। मेरा चेहरा कैसे ग्लो कर रहा है, कितना ज़्यादा शाइन कर रहा है, बहुत ही प्यारा ग्लो आई, मेरी स्किन काफ़ी सॉफ्ट हो गई। तो आई होप आपको आज की वीडियो हेल्प रही हो। तो प्लीज़ जाने से पहले एक लाइक ज़रूर कर देना और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.